नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आए हैं जेके BovaGenix, जो कि एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी है एक, जो किसान डायरेक्ट अच्छी मिल्क की COW परचेज़ नहीं कर सकते या अच्छा बुल परचेज़ नहीं कर सकते, उनके लिए जो टेक्नोलॉजी है बहुत ज़्यादा लाभदायक है। ये इसको आप अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो एक भ्रूण प्रत्यारोपण टेक्नोलॉजी है, जिसके ज़रिए एक आम किसान भी अच्छी नस्ल की दुधारू गायें या अच्छे गुणों वाला नंदी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत सारे किसान ऐसे हैं जिनके साथ गायें या बुल लेने में धोखा हो जाता है, बताकर कुछ और दिया जाता है और निकलता कुछ और है। उन्हीं कमियों को दूर करने के लिए jktrust, जो कि एक ट्रस्ट के थ्रू ना कि प्रोफेशनली बिजनेस कर रहे हैं, वो सिर्फ किसानों के हित के लिए ये कार्य कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि हर घर तक अच्छी जो है दुधारू गायें और अच्छे नंदी पहुंचें। तो सर आप अपना परिचय दीजिए एक बार।
नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर राम अनभोले। मैं एम एस सी गायनेकोलॉजिस्ट हूँ।
अ, मैं डॉक्टर रवि यादव, ये jktrust का जो वर्क है इधर राजस्थान और हरियाणा का, उसको देखता हूँ इधर।
ठीक है सर, ये आजकल जैसे आप, मैंने देखा आपकी वैन पर भी लिखा हुआ है कि आप एम्ब्रियो ट्रांसफ़र कर रहे हैं, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि एम्ब्रियो ट्रांसफ़र जो है वो कृत्रिम गर्भाधान से कितना फ़ायदेमंद है और किसान को क्यों करवाना चाहिए?
एम्ब्रियो ट्रांसफ़र में एम्ब्रियो ट्रांसफ़र ये कृत्रिम गर्भधारणा जो ए आई टेक्निक करते हैं हम, उससे बहुत सारे मतलब ज़्यादा तरीके से अच्छा है। इसमें हम क्या करते हैं, ए आई में जिस गाय को हम ए आई कर रहे हैं तो जो आने वाली नस्ल है तो उसमें उस गाय के आधे गुण और जो सीमेन का जो बुल यूज़ किया है उस बुल के आधे गुण वो जो आने वाली पीढ़ी है उसमें उतर जाते। अगर जिस गाय को मतलब जिस गाय को तुम ए आई कर रहे हो, अगर वो तो दो दो लीटर दूध देती होगी तो उसके वो दो लीटर के गुण वो बच्चे में आ जाएंगे। तो इस एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, जो अच्छी नस्ल की गाय है मतलब बीस लीटर की दूध देती है तो उस गाय के अंडे निकालते हैं हम, और जो बुल अच्छा क्वालिटी का बुल है तो उसे वो फर्टिलाइज करके वो सात दिन का हम भ्रूण बनाते हैं। और जो सरोगेटिव मदर हम यूज़ करते हैं उसका मिल्क यील्ड कितना भी हो, अगर वो दो लीटर की हो, तीन लीटर की हो या बीस लीटर की हो, तो उसका और वो जो भ्रूण डाला है उसका कोई संबंध नहीं रहता। <clears throat> तो इस टेक्नोलॉजी में हम लो क्वालिटी की गाय भी सरोगेटिव मदर बोल के यूज़ कर सकते हैं।
तो सर ये इसके अंदर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि किसान के पास अगर अपनी गायें हैं और वो कम दूध वाली है और उसको कितना फ़ायदेमंद है ये अगर वो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करवाता है जैसे, तो वो कम दूध वाली गाय में अगर आपका एम्ब्रियो रखवाता है तो उसको कितना बेनिफिट मिलता है?
एक्चुअली ये फार्मर, दोनों तरह के फार्मर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है आईवीएफ। एक तो जैसा आप कह रहे हैं जिनके पास कम यील्डिंग, कम उत्पादन क्षमता वाले पशु हैं, वो एम्ब्रियो खरीद सकते हैं कहीं बाहर से, जिस जिस क्वालिटी का भी एम्ब्रियो चाहिए उनको। उनको बीस लीटर की गिर वाला चाहिए तो वो मिल सकता है उनको, इम्पोर्टेड एम्ब्रियो भी मिल सकता है, या कहीं भी ऐसी गाय जो आप जितना उत्पादन क्षमता चाहते हैं उतने उत्पादन क्षमता वाला एम्ब्रियो आप खरीद के अपनी कम उत्पादन क्षमता वाली गाय में उसको डलवा सकते हैं। अब आप गाय खरीदते हैं तो आपको सवा लाख, डेढ़ लाख, दो लाख रुपए देना पड़ सकता है। जैसे गिर का इस समय ऐसा जो ट्रेंड चल रहा है तो सभी लोग जितनी महंगी होनी चाहिए उससे भी ज़्यादा महंगी हो गई है गाय।
जी।
उसका अगर एम्ब्रियो आप चाहें तो आपको तीस हज़ार में हम कंफर्म प्रेगनेंसी देते हैं। आप तीस हज़ार में आपको एक बच्चा मिल जाएगा और उसको अच्छे से पाल के दो फायदे होंगे, एक तो आपको उतनी उत्पादन क्षमता का मिल गया, दूसरा ये कि वो बच्चा आपके घर पर पैदा हुआ है तो उसका कोई स्थान परिवर्तन नहीं हुआ।
जी।
ऐसा नहीं हुआ कि कहीं आप ठंडे से लेके आए थे यहाँ गर्म है तो ये सर्वाइव नहीं करेगा, या आप कहीं गर्म से लेके आए थे अब आप ठंडा है यहाँ तो इसलिए सर्वाइव नहीं करेगा, क्योंकि स्थान परिवर्तन से भी थोड़ा सा फर्क पड़ता है पशु में। ये क्योंकि आपके घर पर पैदा होगा तो ये आपके यहाँ सर्वाइव करेगा, इसकी खाने पीने की प्रैक्टिसेस वगैरह हैं तो वो वही होंगी जो आपके यहाँ चलती हैं और वो ज़्यादा अच्छा चल पाएगा। दूसरा ये फ़ायदा ही है इसमें, ख़ास तौर से आईवीएफ में, कि आपके पास कोई बड़ी उत्पादन क्षमता का पशु है, फीमेल है। अभी तक एआई के द्वारा क्या है, आप केवल बहुत अच्छी नस्ल के जो बड़ी उत्पादन क्षमता वाले सांड हैं केवल उनका प्रयोग कर सकते हैं, ज़्यादा दूर तक ले जा सकते हैं उनके सीमन को। गाय आपके पास कोई इस तरह की है जो जैसी कम मिलती है कि मान लो आपके पास गिर है बीस लीटर की और वो बाकी की गिर नहीं है बीस लीटर की, तो आप इस बीस लीटर की गिर से केवल छः या सात बच्चे ले सकते हैं।
जी।
आईवीएफ से आप क्या कर सकते हैं, इस एक गिर से एक साल में पचास बच्चे ले सकते हैं। मतलब इससे लिए हुए जो अंडे हैं, उसाइट्स हैं, उसाइट्स से बा, बाहर उसको फर्टिलाइज कराएंगे, बाहर हमने उसका एम्ब्रियो तैयार किया और वो एम्ब्रियो फिर हम कम उत्पादन क्षमता वाली किसी भी गाय में डालेंगे, लेकिन उसकी जो क्वालिटी होगी वो इसकी होगी, क्योंकि ये उस जो उसाइट है, अंडा है, वो इसका है।
जी।
तो इसको बाहर ले जाके ट्रांसप्लांट करेंगे तो जो छः सात बच्चे आप ले सकते थे उस गाय से सौ बच्चे भी ले सकते हैं आप उसके लाइफ में।
तो आप ये कहना चाहते हैं कि या तो गायें आपके पास हो अच्छी मिल्की यील्ड वाली, नहीं तो आप बना बनाया एम्ब्रियो भी दे सकते हैं उसे, और दोनों में जो है कॉस्ट जो है सिमिलर ही रहेगी।
बना बनाया एम्ब्रियो भी ले सकते। हाँ, सिमिलर रहेगी, सिमिलर रहेगी।
और
हम प्रेगनेंसी के तौर पे आपको देंगे thirty thousand pregnancy.
जी।
Actually अभी हमारा जो ट्रस्ट है वो फार्मर के लिए वर्क करता है। हम ब्रीडिंग वर्क करते हैं पिछले अट्ठाईस साल से, तीस साल से।
हरियाणा में भी कर रहे थे, राजस्थान में, महाराष्ट्र में, ग्यारह स्टेट में हमारा ब्रीडिंग का काम होता है। तो ट्रस्ट का मकसद कोई प्रॉफिट कमाना नहीं है।
जी।
अभी ये इनिशियली फार्मर इससे इससे अवेयर हो सकें, तो इसमें कोई फ़ायदा वाला मामला नहीं है। ये एक्सटेंशन के तौर पे लोगों को काफ़ी कम कॉस्ट पे अवेलेबल कराया जा रहा है।
तो क्या आप किसी भी जगह जाकर जब जाते हैं, जैसे अगर मैं हरियाणा में रहता हूं तो मैं पंजाब में आपका यूनिट है, तो वहां से अगर मैं आपको कॉल करता हूं तो क्या कॉस्ट में कोई डिफरेंस आता है?
नहीं नहीं, हम मैंने जैसा आपको बताया कि हम उसकी बहुत सारी इस तरह की कॉस्ट हैं जो खुद बियर करते हैं, ट्रस्ट बियर करता है, ताकि फार्मर वेलफेयर के लिए काम कर, कर सकें हम।
जी।
तो इसीलिए हमने उसको एक फिक्स रखा हुआ है, तीस हज़ार में हम आपको कंफर्म प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी मतलब जब हम एम्ब्रियो ट्रांसफ़र कर देंगे आपके गाय में, भैंस में भी काम करते हैं हम, तो गाय में या भैंस में कर देंगे, उसके डेढ़ महीने के बाद हम उसकी जांच करके आपको देंगे, तभी हम आपसे पैसे लेंगे।
जी। जी। तो आप हर एक नस्ल के एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते हैं जो भारत में उपलब्ध हैं,
हाँ, सभी नस्ल के एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करते हैं।
चाहे वो विदेशी या देसी कोई भी हो?
अब विदेशी देसी विदेशी में जैसे जर्सी का है, फ्रीजन का है, जो प्रचलन में यहाँ काफ़ी ज़्यादा है, इन दोनों के Embryos हैं हमारे पास, हमने किए भी हैं और उसके बच्चे भी पैदा हुए हैं हमारे यहाँ।
जी। उनके रिजल्ट क्या बहुत मतलब कि सेटिस्फैक्ट्री आ रहे हैं?
सेटिस्फैक्ट्री हैं, ऑन एन एवरेज तीस परसेंट के करीब रिजल्ट आता है, करीब तीस परसेंट बच्चे।
जी। लेकिन जो आप कॉस्ट लेंगे वो प्रेगनेंसी कंफर्म होने के बाद ही लेंगे,
हाँ, रिजल्ट कुछ भी है, हम उससे प्रेगनेंसी कंफर्म करने के बाद ही चार्ज करते हैं।
चार्ज करेंगे, उससे पहले नहीं।
हाँ, उसके पहले कोई चार्ज नहीं ले रहे हैं।
तो सर ये जो आप जब जाते हैं, जो भ्रूण प्रत्यारोपण करने आप जाते हैं, तो किसान को कुछ स्पेशल अरेंजमेंट करने पड़ते हैं या आप अपना ही वैन वगैरह सब लेकर जाते हैं?
हाँ, इसमें क्या है, किसान को कुछ अरेंजमेंट नहीं करना पड़ता है। हमारी ये मोबाइल वैन है, आप बाहर देखेंगे तो तो इस वैन में पूरा लैब हमारा इस्टेब्लिशमेंट किया है। हम क्या करते, किसान के यहाँ जाके अगर अच्छी क्वालिटी की उनके पास दाता गाय होगी तो उस गाय के हम वो उस साइड निकाल के लैब में पूरे सेवन डेज उसको इंक्यूबेट करते हैं, पूरी प्रोसेसिंग हो जाती है। वही वही वैन उनके फार्मर के यहाँ खड़ी करके उधर पूरा प्रोसेसिंग कंप्लीट होता है और उसके बाद वहाँ पे एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया जाता है।
और अगर आप तैयार एम्ब्रियो लाते हैं तो उस कंडीशन में?
हाँ, अगर हमारी लैब पुणे में है तो वहाँ पे हम एम्ब्रियो तैयार किए हैं, अगर वो ट्रांसफ़र करने हैं तो हमारे पास वो इंक्यूबेटर रहता है छोटा सा, तो उसमें हम एम्ब्रियो कैरी करते हैं।
ठीक है सर। तो आपकी जो प्रेजेंस है अभी कहाँ कहाँ पर है? मतलब कि अगर मैं चाहूँ कि किसान आपसे कांटेक्ट करे, अगर वो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करवाना चाहता है तो वो किसान आपसे कैसे संपर्क कर सकता है और क्या क्या उसको प्रोसीजर फॉलो करने पड़ेंगे उससे पहले, या आपका कोई एग्रीमेंट होता है उससे पहले, ऐसा क्या है जो किसान को पहले जान लेना ज़रूरी है आपको कॉल करने से पहले? और आपकी प्रेजेंस कहाँ कहाँ पे है, आप कहाँ कहाँ पे सर्विस देते हैं?
सर्विस तो हम पूरे इंडिया में दे रहे हैं, राजस्थान में, हरियाणा में, पंजाब में ये जो सामने बहन खड़ी है ये इसी के लिए रहती है। एक और बहन जयपुर में रहती है हमारी इधर। गुजरात में भी वर्क कर रहे हैं हम, महाराष्ट्र में वर्क कर रहे हैं, कर्नाटक में इस समय हमारा काम चल रहा है। तो फार्मर जहाँ से भी हमको बुलाएगा हम जाके वहाँ पे करते हैं। इसके लिए बहुत सारी जगह पे लोगों के पास नंबर हैं। हमने अभी जो लिटरेचर दिया है यहाँ भी ब्राउज़र्स रखते हैं, उस पर हमने अपने कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं। लोग वेबसाइट पे भी जा वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, jktrust की वेबसाइट से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, JK BovaGenix से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उस पर भी कॉन्टैक्ट नंबर और वेबसाइट पर मेल दिया गया है।
जी हाँ।
हर मेले में, और ये सब एक्सटेंशन के लिए ही है कि हम पहुँचते हैं जहाँ भी एग्जीबिशंस होते हैं, तो वो उसका वही मतलब है कि फार्मर उसको जान सकें, हमारे बारे में जान सकें और हम उनसे संपर्क कर सकें। तो एक साल में जहां हम एक गाय से छः सात बच्चे ले सकते हैं केवल, आई वी एफ से हम उससे साल भर में तीस पैंतीस बच्चे ले सकते हैं केवल एक साल में। जैसे अभी इस ये एग्जांपल देख रहे हैं, ये जो गौरी गाय है इससे छः महीने में छप्पन इसी मत ये एम्ब्रियो बनाए गए। अब छप्पन एम्ब्रियो से अगर कंसेप्शन भी अगर हम लें तो करीब करीब अठारह बीस कंसेप्शन मिल सकता है। बाकी के और छः महीने में तो ऑन एन एवरेज तीस पैंतीस बच्चे आराम से एक साल में एक गाय से लिए जा सकते हैं। मतलब इससे जो पैदा किया जाएगा एम्ब्रियो, वो उसके लिए हमें अलग से गाय चाहिए जिनमें हम इनको पालने के लिए देंगे, लेकिन इस एक गाय की क्वालिटी के ही बच्चे होंगे वो सारे। तो एक साल में ही
तो सर ये मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जैसे आप एम्ब्रियो एक गाय जो आपके पास दुधारू नस्ल की गाय है, तो आप जब उसके Embryos कलेक्ट करते हैं तो एक समय में कितने एम्ब्रियो कलेक्ट कर लेते हैं, और आप आगे आपको जैसे अगर आपने एक गाय इस, इसके एम्ब्रियो आपने कलेक्ट करे पचास लीटर वाली के या चालीस लीटर या तीस लीटर वाली के, तो आप एक बार में कितने एम्ब्रियो बना सकते हैं, उससे एग्स कितने मिलते हैं एक बार की हीट में, और कैसे उनको ट्रांसफ़र किया जा सकता है, और कितनी गायें आपको चाहिए। जैसे आप, आपने बताया कि अगर आपको दस चाहिए तो दस एग्स निकाले, उसके एम्ब्रियो तैयार किए और दस में ट्रांसफ़र कर दिए, तो आप एक बार में एक हीट में कितने एम्ब्रियो तैयार कर सकते हैं,
ऑन एन एवरेज एक हीट में आप पाँच चार पाँच मतलब एम्ब्रियो बन बन सकता है।
बन सकते हैं?
उस साइड जो लेते हैं हम उससे चार पाँच एम्ब्रियो बन सकते हैं। वो चार पांच आपको फिर उतनी ही रिसिपिएंट चाहिए, उतनी ही उतनी गाय चाहिए जिनमें हमें ट्रांसप्लांट करना है।
उतनी ही आगे आपको गायें चाहिए जिनमें आप डालें, लेकिन गुण जो है वो एक गौरी जैसे आप कह रहे हैं तो गुण जो है उस अच्छी नस्ल वाली गाय के आएंगे
जिससे भी लिया है, जिससे उस साइड लिया गया है, जिसका अंडा है, गुण उसी के होंगे उसमें।
जी। तो वो सभी जितने बच्चे भी पैदा होंगे, चाहे वो कम दूध वाली माँ से पैदा हों, लेकिन अगर एम्ब्रियो आपने गौरी गाय या जो भी अच्छी दूध देने वाली गाय का प्रयोग किया है तो सभी उसी की तरह पैदा होंगे
तो इसी गुण उसके होंगे इसलिए कि वो जो असली मदर है उसकी, जो असली माँ है वो वही है, अंडा उसी का था। ये केवल उसको पालने वाली माँ है, ये इसने केवल पाला है, इसके इसके अंदर उसके जेनेटिक गुण नहीं है।
जी। जैसे कि ऊपर चार्ट में दिखाया गया है, ये सभी बच्चे जो हैं
ये सब बच्चे इस गाय से पैदा हैं।
इस गाय से पैदा हुए।
जो अंडा अंडा था वो इस गाय का था, लेकिन जो रखा गया वो अंडा वो दूसरी गायों में रखा गया, लेकिन गुण इसी गाय के आए।
अंडा इसका अलग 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 गाय में रखा गया, गुण इसी गाय के आएंगे आप। और जो बड़ा फायदा है वो यही है। दूसरा, कुछ इस तरह के भी एनिमल होते हैं आपके पास कि बहुत अच्छी प्रोडक्टिविटी थी, लेकिन किसी वजह से, जैसे अभी थनैला वगैरह होता है, पूरा थन खराब हो जाते हैं
जी
अभी, लेकिन बच्चे ले सकते हैं उससे। या कुछ इस तरह की स्थिति आ जाती है कि कोई एक्सीडेंट हो गया, कुछ हाथ पैर टूट गया है, उस कंडीशन में आप सांड से या इस तरह से बच्चा पैदा करने की स्थिति में वो नहीं है, उठने मतलब उसके पैर कमज़ोर हो गए या कुछ इस तरह का है, आप उससे एम्ब्रियो ले सकते हैं और दूसरे एनिमल में ट्रांसप्लांट करके उसका उसके बच्चे ले सकते हैं।
जी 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 जी। देखिए सर ने कितनी अच्छी बात बताई है। कभी कभी किसान के घर में एक बहुत अच्छी नस्ल की गाय होती है और उसके थनेला हो जाता है और थन खराब हो जाते हैं, तो आप उस गाय से बच्चा नहीं ले पाते या फिर आपको दिक्कत होती है क्योंकि आप सोचते हैं कि बच्चा होगा तो उसके अडर में दूध आएगा और उसको परेशानी होगी। लेकिन इस टेक्नोलॉजी के थ्रू, जो एक भ्रूण प्रत्यारोपण एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी के थ्रू, आप उसके हीट पर आने पर जो एग्स हैं उन्हें निषेचित करके लैब के अंदर एक एम्ब्रियो तैयार करके उसी के भ्रूण से तैयार हुए एग बाकी गायों में डाल सकते हैं, ताकि आपको उस गाय के गुणों वाले बच्चे मिलते रहें। इसमें आपको उस गाय के इस्तेमाल की सिर्फ तब जरूरत पड़ेगी जब आपको उसके एग्स लेने हैं, ना कि आपको उससे ही बच्चा डिलीवर करवाना है। आपकी वो गाय चाहे उसको थनेला हो गया, आप उसको सड़कों पर ना छोड़ें, बेकार ना समझें। अगर उसके अंदर कोई और डिसेबिलिटी आ गई है, जैसे उसके पैर में चोट लग गई और आप नहीं चाहते कि वो बच्चा नहीं रख सकती अपने पेट में, दिक्कत होती है उसे, कुछ और परेशानी है, तब भी उसके एग्स का इस्तेमाल करके आप अच्छी नस्ल के जो हैं बच्चे दूसरे गायों में तैयार कर सकते हैं, जिसके अंदर अच्छी दूध वाले गुण जो हैं उसी गाय के आएंगे। तो जैसे डॉक्टर साहिबान ने बताया कि आप कैसे भ्रूण प्रत्यारोपण से अच्छी नस्ल की गिर गायें प्राप्त कर सकते हैं। जैसे आप बाहर जाते हैं गुजरात में, बहुत महंगी गायें लेकर आते हैं, रास्ते में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। एक जो लैक्टेशन है, जिस लैक्टेशन में आप उसको लेकर आते हैं, जिस ब्यात में आप उसको लेकर आते हैं, वो उसका बेकार चले जाता है, क्योंकि जब आप उसको दूसरी स्टेट से दूसरी जगह लेकर जाते हैं उसका खान पान और वातावरण बदल जाता है। जबकि इस कंडीशन में क्या होता है कि जो बच्चा आपके घर में पैदा होता है वो तीस हज़ार की कॉस्ट में वो आपको पैदा हो जाता है, और वो जब यंग होता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बीस हज़ार उस पर कॉस्ट आती है, और वो पचास हज़ार में आपकी एक अच्छी नस्ल की दुधारू गायें आपके घर के अंदर आपकी परवरिश के द्वारा तैयार हो जाती है। तो किसान भाइयों, इसका फ़ायदा उठाने के लिए आप jktrust के साथ संपर्क कर सकते हैं। इनकी डिटेल हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देंगे, और आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये जो सुविधा है, जो ये नॉलेज है, वो हर तक पहुंच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।